फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है और आज का फर्स्ट अपडेट है economical airline company GoAir ने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल ट्रैवलर्स के लिए Quarantine Packages शुरू किए हैं। इसके तहत एयरलाइन Passengers को क्वारंटीन पीरियड के लिए चुनिंदा शहरों में सस्ते से लेकर महंगे होटल्स में ठहरने के लिए कमरे ऑफर करेगी। इसके लिए रूम्स का किराया फोर्टीन हंड्रेड रुपीज से शुरू होगा। कोरोना वायरस महामारी के बीच किसी एयरलाइन कंपनी ने पहली बार इस तरह का पैकेज ऑफर किया है। नेक्स्ट अपडेट है, कोरोना वायरस lockdown से Aviation Sector पर बहुत बुरा असर पड़ा है। कई एयरलाइंस कंपनीज ने छटनी तक कर दी है। अब करीब 75 days बाद Aviation Sector को बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है। देश के civil aviation minister Hardeep Singh Puri के अनुसार अमेरिका के लिए 17 July से और फ्रांस के लिए 18 July से इंटरनेशनल फ्लाइट्स शुरू हो जाएंगी। हालांकि इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस जुड़े हुए हैं। इसके बाद जर्मनी और इंग्लैंड के लिए भी फ्लाइट्स शुरू कर दी जाएंगी। नेक्स्ट अपडेट है, मुश्किल वक्त में टाटा कंज्यूमर के शेयर्स ने शानदार रिटर्न दिया है। lockdown के दौरान इस शेयर का प्राइस डबल हो गया है। टाटा ग्रुप अपने सभी कंज्यूमर बिजनेस को टाटा Consumer Products के तहत लॉन्च करती है। पहले इस कंपनी का नाम टाटा ग्लोबल बेवरेजेस था। स्टारबक्स के साथ इसकी मौजूदगी कैफे बिजनेस में भी है। इस कंपनी से जुड़ी अच्छी खबरों का असर इसके शेयर्स पर पड़ चुका है। lockdown के दौरान इस शेयर का प्राइस डबल हो गया है। फिलहाल इसका प्राइस फोर हंड्रेड रुपीज से ज्यादा हो गया है। नेक्स्ट अपडेट है, railway stations को एयरपोर्ट की शक्ल देने के लिए गवर्नमेंट की Privatization Scheme पर Covid की वजह से हुए lockdown का कोई असर नहीं पड़ा है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की तरफ से लास्ट दिसंबर में ग्वालियर, नागपुर, अमृतसर और साबरमती रेलवे स्टेशन के रीडेवलपमेंट के लिए बिड्स मंगाई गई थी। इसे 26 जून को खोला गया था, जिसमें कुल 32 बिड्स मिली थी। इनमें से 29 बिड्स को रेलवे ने एक्सेप्ट कर लिया है। जिनकी बिड एक्सेप्ट की गई है उनमें infra projects limited, Kalpataru power transmission limited, GMR business and consultancy LLP और क्यूब कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग लिमिटेड जैसी कंपनीज शामिल हैं। नेक्स्ट अपडेट है, Mindspace business parks real estate investment trust का IPO July के लास्ट वीक में पेश किया जाएगा। इन्वेस्टमेंट बैंकर्स के अनुसार इस इशू के जरिए 4700 करोड़ रुपीस तक कलेक्ट किए जाएंगे। माइंड स्पेस REIT में ब्लैकस्टोन की बड़ी हिस्सेदारी है। इस इश्यू में ब्लैकस्टोन और के रहेजा कॉर्प अपनी हिस्सेदारी से 3700 करोड़ रुपीस के शेयर्स बेचने वाले हैं, जबकि 1000 करोड़ रुपीस के फ्रेश शेयर जारी किए जाएंगे। माइंड स्पेस दूसरा रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट होगा जो इंडियन स्टॉक मार्केट पर लिस्ट होने वाला है। नेक्स्ट अपडेट है, कोरोना वायरस संक्रमण की वजह से इन दिनों ज्यादातर लोगों ने अपनी यात्राएं टाल दी हैं। जो लोग इन दिनों ट्रैवल कर भी रहे हैं वो मजबूरी में ही कहीं जा रहे हैं। ऐसे में Passengers की इस मुश्किल को ध्यान में रखते हुए IndiGo ने एक special offer शुरू किया है।
इसमें जो पैसेंजर प्लेन में अपनी ज्यादा सुरक्षा चाहते हैं वो एक की जगह दो सीटें बुक कर सकते हैं। दूसरी सीट के लिए पैसेंजर को टिकट के टोटल अमाउंट का 25 परसेंट और देना होगा। IndiGo की ये सर्विस 24 जुलाई से शुरू होगी। नेक्स्ट अपडेट है CK Birla Group की कंपनी Orient Electric ने UV Santec की पेशकश के साथ Hygiene products के फील्ड में एंट्री की है, जो Covid-19 महामारी के समय एक business opportunity है। कंपनी के अनुसार UV Santec एक बॉक्स के शेप का सैनिटेशन चेंबर है और दावा किया है कि ये कोरोना वायरस, बैक्टीरिया और फंगस वाले वायरस को मारने के लिए अल्ट्रावायलेट लाइट का इस्तेमाल करता है। Orient Electric के अनुसार कंपनी अपने फरीदाबाद प्लांट में सैनिटेशन बॉक्स की मैन्युफैक्चरिंग कर रही है और नियर फ्यूचर में इस कैटेगरी में और ज्यादा प्रोडक्ट्स ऑफर करने की योजना बना रही है। नेक्स्ट अपडेट है रिलायंस जियो की forty third annual general meeting में रिलायंस के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने कई अनाउंसमेंट्स किए हैं। इसमें सबसे बड़ी और इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट रिलायंस जियो और गूगल की पार्टनरशिप की है। एजीएम में ऑफिशियली बताया गया कि गूगल रिलायंस जियो में 33,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करके पार्टनरशिप करेगा। इसके बाद जियो और गूगल दोनों मिलकर एंड्रॉइड बेस्ड एक अफोर्डेबल स्मार्टफोन मार्केट में पेश करेंगे। इसके बाद से इंडियन मार्केट में जमी हुई चाइनीज कंपनीज में हलचल हो गई है। चाइना का इंडियन मोबाइल इंडस्ट्री में दबदबा रहा है, लेकिन जियो को मार्केट का इक्वेशन बदलने के लिए जाना जाता है। जियो जब से मार्केट में आया है तब से भारत में इंटरनेट डेटा और कॉलिंग रेट्स में जोरदार रेवोल्यूशन दिखाई दिया है। अब रिलायंस जियो का स्मार्टफोन मार्केट में उतरने की तैयारी दिखा रहा है, जिसके बाद इंडियन मार्केट में अपना पैर जमा चाइनीज मोबाइल कंपनीज के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई हैं। नेक्स्ट अपडेट है HCL Technologies का प्रॉफिट June quarter में 31.7 परसेंट बढ़कर 2,925 करोड़ रुपीस रहा। कंपनी ने एक साल पहले June quarter में 2,220 करोड़ रुपीस प्रॉफिट कमाया था। कंपनी ने आज सुबह अपने फोर्थ क्वार्टर का रिजल्ट अनाउंस किया, जिसके बाद इसके शेयर्स में तेजी देखने को मिली। June quarter में HCL Technologies का कंसोलिडेटेड रेवेन्यू 8.6 परसेंट बढ़कर 17,841 करोड़ रुपीस रहा। अप्रैल से June quarter में कंपनी का ईबिटडा यानी earnings before interest, taxes, depreciation and amortisation 34.3 percent बढ़कर 4,566 करोड़ रुपीस रहा, जो पिछले साल June quarter में 3,401 करोड़ रुपीस था। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए thank you. साथ ही इसी तरह की डेली वीडियोस और डिटेल केस स्टडी सबसे पहले पाने के लिए हमें सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।